Hello everyone, good morning and welcome back to Manisha Rani vlogs. So सुबह के बज रहे हैं सात और मैं अभी कर रही हूँ अपनी करेंट अफेयर्स की class. So basically twenty ninth of June को यहाँ पे मैम बता रही थी कि नेशनल स्टैटिस्टिक डे मनाया जाता है, वही मैं स्टडी कर रही थी और क्लास अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ था। तो मैं आराम आराम से इस क्लास को समझ समझ के कर रही थी। उसके बाद मुझे याद आता है आप लोगों को ये दिखाने का, जो कि मैं लेके आई थी कल, ये लोटस का जो फ्लावर था वो मैंने पानी में डाल दिया था। देखो कितना सुंदर खिला था। आप सभी को ये फ्लावर कैसा लग रहा है? अगर आप लोग को सुंदर लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक कर देना। देखो कितना प्यारा खिला हुआ कमल है, बट ये खुद से नहीं खिला था, हम लोग पानी में तो डाल दिए थे इसको, बट ये खिल ही नहीं रहा था और ऊपर से सूखा जा रहा था, तो मैंने ज़बरदस्ती का इसको खिला दिया था अपने इन्हीं प्यारे प्यारे हाथों से। उसके बाद मुझे बाहर आ-, मतलब रात भर बारिश हुई थी तो बाहर से हवा चलने की आवाज़ आ रही थी, तो मैं खुद को रोक नहीं पाई, सोचा कि चलो बाहर का सुंदर नज़ारा भी आप सभी को दिखा ही डालती हूँ। तो मैं जल्दी जल्दी से निकल के आ जाती हूँ बाहर छत पे। सो देखो बाहर की हरियाली देख के और वाह इतना सुंदर मेरा येलो कलर का फ्लावर खिला था। एक्चुअली जो पहले वाला जो मेरे गार्डन में फूल था ना, उसके वजह से ये सब खिल नहीं पा रहा था, तो अभी मैंने उस पेड़ को काट दिया है, तो उसके बाद से देखो कितना सुंदर ये फूल खिलने लगा है। और सब और भी पेड़ बहुत सारे डेवलप हो रहे हैं, बाद में जब सुंदर दिखने लग जाएंगे तो और भी पौधे को मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस कराऊंगी। फ़िलहाल मुझे याद आता है कि बगल में एक छोटा सा पेड़ था जो आज तक कभी उसमें फूल नहीं लगा था। आज मुझे दूर से ही दिख गया कि उसमें प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर सा पिंक कलर का फूल खिला था। तो मैंने सोचा कि चलो फ्रेंड्स को भी दिखा दूं कि ये सुंदर सा फूल खिला हुआ है हमारे गार्डन में। और उसके बाद बाहर का देखो मौसम कितना सही है, और हमारे तरफ तो अभी बारिश अब अच्छा खासा होने लग गया। आपके यहाँ का मौसम कैसा है आप लोग कमेंट करके बताना। तो फाइनली मैंने अपना स्टडी कंप्लीट कर लिया था, बाहर भी घूम लिया, उसके बाद गई जल्दी जल्दी से अपना मॉर्निंग रिचुअल्स ख़त्म करके, नहा धो के पूजा पाठ करके उसके बाद आ जाती हूँ। मुझे याद आता है कि यार बहुत सारे कपड़े हैं जो गंदे हो रखे हैं, तो फिर मम्मी को भी मॉर्निंग में बहुत सारे काम रहते हैं, तो मैं जल्दी जल्दी से मशीन में सारे कपड़ों को ठूसने लग जाती हूँ, क्योंकि मैं इतना करके ऑफिस चली जाऊंगी तो फिर बाद में मम्मी उन सूखे हुए कपड़ों को निकाल के रस्सी पे डाल देंगी, तो फिर मम्मी का भी थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा और कपड़े भी जल्दी से साफ़ हो जाएंगे, सूख जाएंगे।
सो, ये देखो मैंने यहाँ पे डिटर्जेंट डाल दिया और बारिश का मौसम है ना तो बकेट में जो हम लोग कपड़े जमा करते हैं उससे ना थोड़ा स्मेल आने लगता है। तो मैंने सोचा चलो अच्छे से डिटर्जेंट डाल डाल के ही वॉश करूँगी ताकि स्मेल ना करे। और आज मेरा मशीन ना खुद ही से फ़ोन कनेक्ट करने से वाईफाई के थ्रू स्टार्ट हो गया था। फिर भी मैं पता नहीं मैं बेवकूफ़ हूँ। आज आप लोग को दिखा सकती थी कि ऑटोमेटिकली कैसे मेरा मशीन कनेक्ट होता है बट मैंने उसका ऐसे स्विच घुमा दिया था। पर कोई नहीं फ्रेंड्स, आप लोग तो ऑलरेडी जानते हो कि ये मशीन ऑलरेडी कनेक्ट हो जाता है मेरे फ़ोन से। और इसको ना मैं कहीं से भी ऑपरेट कर सकती हूँ, जैसे कि मेरे फ़ोन में नेट होना चाहिए और ये जो मशीन है ये घर पे है तो लाइट होना चाहिए, वाईफाई चालू होना चाहिए। तो मैं तो ऑफिस से भी अपने मशीन को ऑपरेट कर लेती हूँ इस फ़ोन के ऐप के थ्रू। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ऐप है। उसके बाद मैं चल देती हूँ थोड़ा सा जल्दी जल्दी से रेडी सेडी होके और गर्मा गर्म सब्जी से मेरा हाथ भी जल रहा था। आज मम्मी बनाई थी आलू सोयाबीन की सब्ज़ी। तो जिसकी भी फेवरेट सब्ज़ी है आलू सोयाबड़ी, वो लोग कमेंट करो और वीडियो को लाइक करते रहना साथ ही साथ। तो देखो आज नाश्ते में मैं खा रही हूँ सोयाबीन और आलू नहीं है उसमें, थोड़ा बहुत होगा बट मुझे तो सोयाबीन खाना था। उसके साथ मैं मैंगो खाती हूँ और ये देखो मुझे ना पहले सोयाबीन की सब्ज़ी पसंद नहीं आती थी बट रिसेंटली मुझे अच्छा लगने लगा था और थर्सडे था तो हमारे पास कुछ ज़्यादा उतना ऑप्शन भी नहीं था, इसलिए मम्मी को बोला कि मम्मी और ग्रेवी वाला सब्ज़ी ही बना दो। तो मम्मी ने बनाया था कुकर में सोया बड़ी का ये टेस्टी टेस्टी यम्मी सा सब्ज़ी, जिसको खा के यार मुझे तो मज़ा आ गया था। आप सबको देखने में कैसा लग रहा है? अगर यम्मी लग रहा हो तो आप लोग यम्मी लिख के कमेंट करना ज़रूर भूलना मत। दिन मैं अपना ब्रेकफास्ट ख़त्म करती हूँ, उसके बाद याद आता है कि मैं तैयार अभी फुल्ली हुई नहीं थी, लिपस्टिक लगाना अभी बाकी था फ्रेंड्स, क्योंकि बिना लिपस्टिक के मैं कहीं बाहर नहीं जा सकती हूँ। मुझे अपना फेस बिना लिपस्टिक के बिल्कुल पसंद नहीं। आप सभी को कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सो मैं अपना लिपस्टिक लगा लेती हूँ फाइनली। ये देखो मेरा लिपस्टिक का स्टॉक इतना सारा मैं डेली यूज़ के लिए ये सब रखती हूँ बदल बदल के लगाने के लिए। देन मैं अप्लाई करती हूँ अपना सेट वेट का परफ्यूम। तो बहुत सारे लोग ऐसा सोचेंगे कि ये तो मेल के लिए परफ्यूम होता है तो आप क्यों लगा रहे हो। यार इसका ना बहुत अच्छा सिंपल सा सॉर्टेड सा सेंट होता है जिससे ज़्यादा कुछ लगता भी नहीं, लगता है जैसे अच्छा खुशबूदार साबुन लगाया। तो मुझे तो ये बहुत पसंद है और इस टाइप का मैं एक दो हमेशा रखती हूँ मेल्स वाला परफ्यूम अपने यूज़ के लिए। तो ऑफिस आने के बाद देखती हूँ तो पता चलता है कि आज हुई है बारिश, वो भी ज़ोरदार। ये देखो बारिश हो ही रही थी लगातार। बस मैं ऑफिस आई हूँ ना उस टाइम पे तो हल्की फुल्की बारिश हो रही थी, पर आने के बाद कुछ ज़्यादा ही बारिश बढ़ गया था।
अचानक से मुझे नीचे से ऐसा शोर का आवाज़ आता है, तो मैं सोचती हूँ चलो मैं देखती हूँ खिड़की से कि पीछे चल क्या रहा है। ये देखो ये बच्चे ना ऐसे बारिश में रोड पे इस गंदे पानी में पूरा डांस कर रहे थे, पूरा फुल एंजॉय कर रहे थे। इनको देख के ना मुझे अपना बचपन याद आ गया। और आप सब में से कौन बचपन में ऐसे बारिश में नहाया करते थे, कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक कर देना। देखो कितने प्यारे बच्चे हैं और क्या मस्त इंजॉय करें, क्योंकि बड़े होने के बाद तो हम लोग सोचते हैं कि अरे यार गंदे हो जाएंगे ये वो, पर बचपन में जो है ना बच्चे इतना सोचते नहीं और फुल इंजॉय करते हैं लाइफ को। उसके बाद टाइम हो जाता है अपना पिटारा खोलने का। तो मेरे पिटारा में से आज देखो क्या निकलता है। सबसे पहले तो चाकू निकला है, तो वो तो मैं खाने वाली नहीं हूँ, मैं अपने लिए खाना लाई हूँ। देखो रोटी सब्जी, और अभी आम का सीज़न है ना, और एक दो दिन में फिर हमारे यहाँ आम मिलना बंद भी हो जाएगा। तो मम्मी ने बोला कि चलो यार आम ख़राब ही हो जाएंगे, उससे अच्छा है कि लंच में ले जाओ, खूब आम खाओ, क्योंकि कुछ दिन के बाद तो खाने से अभी हम लोग रहे। तो मैं ले आती हूँ लंच में भी मैंगो। और ये देखो मैंगो कट कर लिया है। आप सब में से किसको किसको दुख होने वाला है कि अभी अब मैंगो का सीज़न ख़त्म हो रहा है? मैं तो भैया बहुत ज़्यादा दुखी हूँ, रो भी रही हूँ, पर रो के आपको दिखा नहीं सकती ना, फिर आप लोग बोलोगे कि दीदी ओवर एक्टिंग करती है। <laughs> सो चलो अब मैं अपना लंच कंप्लीट करती हूँ। ये देखो मेरा सोया बड़ी का सब्ज़ी कितना यम्मी यम्मी सा है और मैं खा लेती हूँ। उसके बाद टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पे खाऊंगी मैंगो, जो कि है मेरा फेवरेट। सो मैंगो खाते रहना चाहिए टाइम टाइम पे, क्या पता फिर मिले ना मिले। ये सब बस मैं ऐसे ही डायलॉग के लिए बोल रही हूँ, आप लोग ज़्यादा सीरियस मत लेना इसको। मैंगो क्यों नहीं मिलेगा, हर साल आता है मैंगो का सीज़न। सो, उसके बाद लंच कंप्लीट करती हूँ और अपना काम धंधा समाप्त करने के बाद आ जाती हूँ वापस घर। तो जैसा आप लोग देख रहे होंगे कि नीचे बल्ब जल रहा है, तो ये मत सोचना कि मैं रात में देर से आई हूँ। मैं आई तो थी छः बजे ही, बट बारिश हो रहा है ना बाहर, तो फिर नीचे अंधेरा था, तो अंकल ने लाइट जला दिया था मेरे लिए। देखो मैं आज लेके आई हूँ नेनुआ, उसके साथ ही मैं लाई थी थोड़े से जामुन, जिसमें कि मेरा बुरी तरीके से कट गया था, इतना गंदा स्वाद था ना। और ऐसा है ना कि जामुन खाने से देखो मेरे लिप है ना पूरे एकदम नीला पड़ गया था, टंग भी पूरा ब्लू हो रखा था और मुझे हंसी आ रही थी क्योंकि मैं इतना ज़्यादा ठगाई हूँ ना अपने लाइफ में। ये सब फ्रूट वगैरह मुझे ख़रीदने आता नहीं है और बारिश के सीज़न में देखने में तो सुंदर लग रहा था, पर आधा से ज़्यादा जामुन ना सड़ा हुआ था, तो खाने में भी बहुत बुरा लग रहा था। और ये भी अखर रहा था कि इतना महंगा ख़रीद के लाओ और खाने में स्वाद भी ना लगे। और जब मैं ये सीन शूट कर रही थी ना, तो बगल वाले छत पे ना एक लड़की टहल रही थी, तो वो बेचारी ऐसा सोचने लगी कि ये लोग हमको शूट कर रहे हैं, तो वो ऐसा शर्मा के भागी ना, इसकी वजह से मुझे इतना हंसी आ रहा था। और आप लोग अभी बताओ मैं क्या कहने का कोशिश कर रही थी वीडियो में। वो सब जो होता है ना कि रैंडम शूट कर लेती हूँ, तो इसके वजह से मैं हमेशा वॉइस ओवर करती हूँ, क्योंकि बगल से बहुत ज़्यादा नॉइज़ आते रहता है। इसके लिए मैं सोचती हूँ चलो वीडियो फिल्म कर लेते हैं, फिर बाद में वॉइस ओवर करेंगे। आप सभी को मेरा ये आइडिया कैसा लगता है, अच्छा लगता हो तो ज़रूर लाइक करो वीडियो को आप लोग।
सो, मैं यहाँ पे थोड़ा फैल गई थी क्योंकि ऑफिस में तो इतना कंफर्टेबली बैठ नहीं सकते ना, मज़े तो ऑफिस में भी बहुत है मेरे, बट फिर वहाँ से आने के बाद घर पे थोड़ा फैल के बैठ लेती हूँ आधा एक घंटा। उसके बाद तो आप लोग देख पा रहे होंगे कैसे मैं अपना पढ़ाई करने आ गई हूँ। सबसे पहले आज मैं बनाने वाली थी एडवांस मैथ का जो यूनिट डिजिट का जो चैप्टर होता है उसका क्वेश्चंस मैं बनाने वाली थी। और मेरा सिर पे देखो कैसा टकला दिख रहा है, बिकॉज़ मैंने अपने हेयर में ऑयलिंग की थी क्योंकि आज मुझे शैम्पू करके नहाना था। बाल बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा था और मेरा ना सिर दर्द करने लगता है जब मेरा बाल गंदा हो जाता है, और ऑलमोस्ट वन वीक होने वाला था शैम्पू किए हुए, और टाइम की कमी की वजह से ना मैं इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं दे पाती हूँ। इसकी वजह से मेरे बाल इतने खूबसूरत है जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो फिर मैं अपना मैथ का जो है वो कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद ना अपना टेक्स्ट बुक से बनाते रहती हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इतने में मम्मी मेरे लिए मखाना रोस्ट करके ले आती है। मतलब मेरे लिए बोला तो ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे लिए, हम लोग सब शाम को नाश्ता कुछ कुछ करते रहते हैं और जो भी कुछ खाते हैं ना हम लोग सब फुल फैमिली खाते हैं। ऐसा मत सोचना कि मैं खाने के लिए ही वीडियो बनाती हूँ। मैं खा रही थी इसके लिए सूट कर लिया था, ना कि सूट के लिए खा रही थी। सो आप लोग बेसिकली मेरी बात को समझ पा रहे होंगे, भावनाओं को समझिए, बातों में क्या रखा है। सो अब मैं मखाना को स्वाद लेके खा रही थी और बगल में भूल गई थी कि मेरा जो टेस्ट है ना वो स्टार्ट ही था। तो फिर मैं उसको ख़त्म करती हूँ, उसके बाद शैम्पू करके नहाती हूँ। और आज ना मेरा बहुत मन कर रहा था और मेरी बहन का भी मन हो रहा था कि चलो दीदी आज गोलगप्पा खाते, तो हम लोग फाइनली चल देते हैं। हमारे गली के पास एक न्यू भैया ठेला लगाते हैं, हम लोग उनसे गोलगप्पा खाने चले जाते हैं। तो देखो भैया का हम लोग बोले कि टेस्टिंग करेंगे बट आप उसमें अच्छे से स्पाइसी बनाना, तो वो हरा मिर्ची और प्याज काट के एक्स्ट्रा से मिला रहे थे। तो अभी हम लोग टेस्टिंग करेंगे कि भैया कैसा गोलगप्पा खिलाते, तभी तो हम लोग फिर उनके यहाँ खाएंगे ना। ऐसे मेरे एक गोलगप्पा वाले भैया है जो डेली हम लोग के घर पे आते थे, तो हम लोग अक्सर खा लेते थे, पर पता नहीं क्यों महीने दिन से वो आए नहीं है। तो समझो कि ऑलमोस्ट वन मंथ से मैं गोलगप्पा नहीं खाई थी और इतना ज़्यादा बेचैनी हो रहा था ना, वहाँ पे खड़ी थी तो क्या ही स्मेल आ रहा था, तो लग रहा था कि चलो यार भैया अच्छे से खिला देंगे तो हम लोग का एक और होप हो जाएगा कि अब गोलगप्पा खाने के लिए सोचना नहीं पड़ेगा। भैया रात के दस बजे तक ठेला लगाते हैं। सबसे पहले भैया जो है वो टेस्टिंग करने के लिए एक गोलगप्पा देते हैं, तो मैं तो टेस्ट करने से रही क्योंकि मेरे टेस्ट बड इतने गंदे ना कि मुझे कुछ स्वाद का पता वता चलता नहीं है। तो मेरी बहन जो है मसालों को टेस्ट करती है, तो मसालों को तो वो पास कर देती है, बोलती है ठीक है। तो फिर भैया बोलते हैं कि चलो अब आपको मैं एक पानी डाल के गोलगप्पा खिलाता हूँ, आप बताओ कि कैसा बना है। तो देखिए मेरी बहन अभी उसको भी ट्राई करेगी, कितना यम्मी गोलगप्पा दिख रहा है। और यहाँ पे मेरी बहन गोलगप्पा टेस्ट करती है, फिर उसको कुछ रियलाइज़ होता है कि उसमें कुछ कमी है, तो वो बोलती है कि भैया खट्टा थोड़ा और डालो। तो भैया यहाँ पे पानी को खट्टा करने लगते हैं और मैं इंतज़ार कर रही होती हूँ कि मेरी बारी कब आएगी। टेस्टिंग तो मैं जानबूझ के नहीं करती हूँ क्योंकि मेरा टेस्ट करने ना करने से ना कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मुझे जो मिल जाता है सब अच्छा ही लगता है।
सो भाई फाइनली यहाँ पे देखो भैया ने खट्टा कर दिया है पानी को और भी। अब मेरी बारी है गोलगप्पा खाने की। तो मैं देखो कैसे बाल धो के आई थी चंपू बन के और गोलगप्पा खाई। हाँ ठीक ठाक था गोलगप्पा, मतलब कि एक तो बारिश की वजह से जो पूरी था ना वो थोड़ा सा आ, क्या बोलेंगे, हमारे यहाँ तो बोलते हैं कि पूरी ना मसुआ गया है, क्रिस्पी नहीं है। तो आप लोग के यहाँ क्या बोलते हो आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो देखो यहाँ पे हम लोग दनादन से गोलगप्पा खाने लग जाते हैं। और लिटरली बताऊँ ना तो भैया का गोलगप्पा जब मैं सेकेंड वाला खाई थी ना तो ऐसा लग रहा था कि उसमें कोई कीड़ा मरा हुआ, इतना गंदा टेस्ट कर रहा था। पर भैया की इसमें कोई गलती नहीं होगी, हम लोग खुद इतना टेस्टी गोलगप्पा खा रखे हैं ना दूसरे वाले भैया से, इसके वजह से ये मुझे जच नहीं रहा था। और उसके बाद हम फिर भी सोचते हैं कि इतना दिन हो गया है तो बीस से कम का क्या ही गोलगप्पा खाए, तो अच्छा नहीं लगते हुए भी मैं ठूसने लग जाती हूँ। और उसके बाद मैं इस उधेड़ बुन में पड़ जाती हूँ कि मम्मी ने बोला था कि अगर बेटा टेस्टी नहीं होगा तो मत लेना, पर मेरा दिल नहीं मान रहा था कि मेरी मम्मी भी तो वन मंथ से नहीं खाई है। तो मैं सोचती हूँ ख़राब है तो क्या गोलगप्पे तो रहेंगे ना, इसलिए मैं मम्मी के लिए भी पैक करा के आती हूँ। तो क्या देखती हूँ कि मम्मी छत पे बैठ के सामने बारात आया था, हमारे घर के सामने ना मैरिज हॉल है, तो उसमें बारात आया था, तो मम्मी जो है ये लाइटनिंग का मज़े ले रही थी, पटाखे फूट रहे थे। तो मैंने सोचा चलो आप सभी के लिए इस सीन को मैं शूट कर लेती हूँ। आप सभी को ये कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी फ्रेंड आप वीडियो को शेयर करते रहना। सो, मिलूँगी आपसे न्यू ब्लॉग में। तो इसके साथ ही मैं ये लाइटनिंग देख के जाके अभी सोने वाली हूँ। आप लोगों के लिए फिर से न्यू ब्लॉग लेके आऊँगी कल, तो मेरा वेट करना। मिलती हूँ जल्द ही, बाय बाय, टेक केयर।